सो, आज की इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? हम कंटिन्यू करेंगे elements of company law chapter को। इस चैप्टर की ऑलरेडी कुछ वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं। I am assuming आप वो सारी वीडियोस देख चुके हैं। अगर नहीं देखी है किसी ने तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। तो अब हम जानते हैं कि इस पर्टिकुलर वीडियो में हम कौन से टॉपिक के बारे में बात करेंगे। हम बात करेंगे Share Capital के बारे में। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। See, I am pretty sure आपने जब भी Share Capital word पढ़ा होगा तो उसके आसपास इन नामों में से किसी एक नाम को ज़रूर देखा होगा। कभी लिखा होता है nominal Share Capital, कभी लिखा होता है Issued Share Capital, तो कभी सब्सक्राइब्ड या फिर Called Up Share Capital. अब एक ही Share Capital के इतने अलग-अलग नाम कैसे हो सकते हैं? उसी को हमें आज इस पर्टिकुलर वीडियो में पढ़ना है, जिसकी शुरुआत हम कहाँ से करेंगे? nominal Share Capital से करेंगे। वीडियो के एंड में जब मैं आपको ये सारे के सारे Share Capital समझा दूंगी तो मैं आपको बिल्कुल दो मिनट में कैसे इसे याद रखा जा सकता है वो बताऊंगी, but that will be video के एंड में, क्योंकि पहले मुझे ये समझाने पड़ेंगे आपको। So stay with us till the end, okay? Previous video में हमने पढ़ा कि जब भी किसी इंसान के दिमाग में आता है कि मुझे कंपनी शुरू करनी है तो वो क्या करता है? वो जाता है आरओसी के पास, that is registrar of companies के पास। उससे वो बोलता है कि सर मेरे दिमाग में ऐसा ऐसा आइडिया है, आप प्लीज़ मेरी कंपनी फॉर्म कर दीजिए। तो आरओसी उससे पूछता है कि भाई साहब आप मेरे पास आ तो गए हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं मैक्सिमम आपकी कंपनी में कितना पैसा, कितना कैपिटल लगेगा? बिजनेस रन करने के लिए जो पैसा चाहिए होता है उसे हम क्या बोलते हैं? कैपिटल बोलते हैं ना। तो आरओसी ने बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन पूछा इनसे। ये कौन थे? ये थे प्रमोटर भाई साहब। तो प्रमोटर भाई साहब से बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया कि भाई साहब आप मैक्सिमम कितने पैसों से अपना बिजनेस करना चाहते हैं? तो इन्होंने बोला सर दस लाख रुपए से करना चाहता हूं मैं। आरओसी ने बोला बहुत बढ़िया, आप बस एक काम कीजिए, आपका वो जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट बनने वाला है ना एमओए नाम से, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन नाम से, उसके अंदर आप लिखवा के आइए कि मैं इस बिजनेस का कैपिटल रखूंगा दस लाख रुपए। जैसे ही आप ये काम कर लेंगे मैं उस चीज को क्या कर दूंगा, अप्रूव कर दूंगा।
और वो जो 10 लाख की कैपिटल आपने मुझसे अप्रूव करवाई है ना, उसको हम बोलते हैं नॉमिनल, ऑथराइज्ड और रजिस्टर्ड कैपिटल। किसी भी नाम से बुला लीजिए, बात सेम ही है। कहने का मतलब सिर्फ इतना हुआ कि आरओसी से मैक्सिमम आप जितना कैपिटल की परमिशन लेते हैं ना, वो आपका कहलाया जाता है नॉमिनल, ऑथराइज्ड और रजिस्टर्ड कैपिटल। एक कंपनी इस अमाउंट के बियॉन्ड Share Capital इशू नहीं कर सकती है। अब जैसे मान लीजिए प्रमोटर ने 10 लाख का क्या लिया था, परमिशन लिया था आरओसी से, 10 लाख अप्रूव करवाए। अब कल इसने क्या किया, 12 लाख के शेयर्स इशू कर दिए। सोच के देखो, 12 लाख के शेयर्स इशू कर दिए। आरओसी उसी टाइम आ जाएगा आपके पास, बोलेगा भाई साहब परमिशन आपने 10 की ली है, इशू आप 12 कर रहे हो, बहुत बढ़िया, ये तो गलत कर रहे हो आप। इस एक्ट को मैं बोलूँगा अल्ट्रा वायर्स, मतलब आपकी पावर्स के बियॉन्ड जा रही है चीज़। तो ये जो प्रमोटर है या जो कंपनी है 10 लाख के ऊपर Share Capital इशू नहीं कर पाएगी। तो ये वो मैक्सिमम अमाउंट होता है जो कि कंपनी इशू कर सकती है। याद रखिएगा इस लाइन को जो मैंने अभी लास्ट में बोली है, ये वो मैक्सिमम अमाउंट होता है जो कंपनी इशू कर सकती है, जिसकी परमिशन उसने आरओसी से ली है। सो ये हो गई आपकी पहली तरह की Share Capital. चलिए अब हम जानते हैं हमारी second type of Share Capital के बारे में, that is issued capital. Previous वाला पॉइंट आप सबको समझ में आ गया कि हमने आरओसी से 10 लाख की परमिशन ली है कि 10 लाख का Share Capital हम इशू करेंगे इन फ्यूचर, ठीक है। अब आप यहाँ पे मेरे क्वेश्चन का आंसर दो। ऐसा मानो आपकी मॉम मामा के घर जा रही हैं, कितने दिन के लिए? 3 दिन के लिए। उन्होंने सोचा कि मेरा बच्चा तो निकम्मा है, वो तो कुछ बना के खा नहीं पाएगा खुद से, तो मैं 3 दिन का खाना बना के जाती हूँ। तो आपकी मॉम 3 दिन का खाना आपके लिए बना के गई हैं। अब आप क्या करोगे? 3 दिन का खाना एक ही बार में खा जाओगे? बताओ। हाँ, हो सकता है टेस्टी हो तो आप थोड़ा एक्स्ट्रा खा लो, बट 3 दिन का खाना एक ही दिन में ऑब्वियसली नहीं खाओगे ना। आप सिर्फ उतना खाओगे जितना कि आपको भूख लगी होगी। तो ऐसा ही कंपनी के साथ भी होता है। कंपनी पूरी की पूरी Share Capital एक ही बार में इशू नहीं कर देती कि भाई आरओसी ने 10 लाख की परमिशन दे दी है, चलो 10 लाख रुपए लोगों से वसूल कर लेते हैं। नहीं, आप ज़रूरत से ज़्यादा फंड्स अगर अपने पास रखोगे तो वो वेस्ट ही होंगे। इमेजिन करो आपको 100 रुपए की ज़रूरत है, लेकिन आपके पॉकेट में किसी ने 1000 रुपए रख दिए, तो क्या करोगे 1000 रुपए से? फालतू खर्चा ही करके आओगे ना। तो कंपनी भी ये बात समझती है कि अभी अगर हमें 5 लाख की ज़रूरत है तो हमें पूरा का पूरा 10 लाख रुपए इशू नहीं करना चाहिए।
दैट रिमाइंड्स मी कि मैंने आपको इशू का मतलब बताया। इशू का मतलब होता है कि कंपनी जो शेयर्स लोगों को ऑफर कर रही है कि आइए हमसे ले जाइए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें क्या दे के जाइए, इन रिटर्न पैसे दे के जाइए। तो Issued Capital का मतलब हुआ कंपनी जितने कैपिटल को लोगों को ऑफर करती है कि हमसे खरीद लीजिए और हमें इसके बदले में पैसे दे के जाइए। तो पूरा का पूरा रजिस्टर्ड कैपिटल आप एक ही बार में इशू नहीं कर देते हैं। आपको जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती है फंड्स वैसे वैसे आप शेयर्स इशू करते हैं। तो अभी कंपनी को पूरे 10 लाख की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 5 लाख की ज़रूरत है, उनको इनिशियली कुछ खरीदना है। तो कंपनी ने 5 लाख के शेयर्स लोगों को ऑफर किए कि आइए खरीदिए। अब इनमें से कितने आते हैं, लेते हैं, that's all together a different scenario. Issued capital वहीं पे ख़त्म हो जाता है कि कंपनी ने कितने ऑफर किए हैं। तो दे से Issued Capital का मतलब है such capital as the company issues from time to time, जितनी कंपनी इशू करती है सब्सक्रिप्शन के लिए from time to time. It is that part of authorized or nominal capital which the company issues for the time being for public subscription and allotment. अब एक चीज़ बहुत ज़रूरी जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रही हूँ कि Issued Capital कभी भी रजिस्टर्ड कैपिटल से ज़्यादा नहीं हो सकती है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, आरओसी मैक्सिमम कितने की परमिशन दे रहे हैं वो आपका रजिस्टर्ड कैपिटल होता है या नॉमिनल या ऑथराइज, जो मर्जी बोल लीजिए। अब अगर आप उससे ज़्यादा इशूड रखेंगे दैट मीन्स आप अल्ट्रा वायर्स वाला काम कर रहे हैं, विच इज़ नॉट अलाउड। बात करते हैं हमारे third type of share capital के बारे में, दैट इज subscribed capital. अब इसका क्या मतलब होता है? आपने ये जान लिया कि हमने 10 लाख की परमिशन ली है आरओसी से, 10 लाख में से हमने 5 लाख रुपए लोगों को ऑफर किए हैं। अब ऐसे मानिए कि आपने जितने ऑफर किए हैं, ज़रूरी तो नहीं है कि उतने के उतने लोग खरीदने के लिए आ जाएं। ऐसे मानिए आप मार्केट में गए हैं 10 टी शर्ट्स लेके, ठीक है, तो ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है ना कि पूरे की पूरी 10 टी शर्ट ही खरीद ले लोग। हो सकता है 9 खरीदें, हो सकता है 8 खरीदें, हो सकता है 2 खरीदें, हो सकता है 1 खरीदें, या हाँ ऑब्वियसली ये भी हो सकता है कि 10 की 10 भी बिक जाएं।
तो subscribed capital का मतलब होता है जो आपने कैपिटल इशू की थी, जो आपने ऑफर की थी लोगों को खरीदने के लिए, लोगों ने वाकई में उनमें से कितना कैपिटल सब्सक्राइब करने के बारे में सोचा है या सब्सक्राइब करने के लिए आपके पास एप्लीकेशन भेजी है। तो इन लोगों को ऑफर रिसीव हुआ कि भैया इस कंपनी ने ऐसे ऐसे 5 लाख के शेयर्स इशू किए हैं। इनमें से ये 5 लोग थे जिन्होंने सोचा कि यार हमें तो शेयर्स खरीदने हैं। इसने बोला मैं तो नहीं खरीदूंगा। तो इन लोगों ने जितने कैपिटल को सब्सक्राइब किया है, लेने का डिसीजन लिया है, एप्लीकेशन मनी सबमिट की है, कंपनी को बताया है कि इतना कैपिटल हम देंगे आपको, इतने शेयर्स हम आपसे लेंगे, वो आपका कहलाया जाता है subscribed capital. So it says such part of capital which is for the time being subscribed by the members of a company. मतलब कितने लोग वाकई में आके आपकी कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं, एप्लीकेशन मनी देते हैं, सब्सक्रिप्शन पे अपना नाम लिखते हैं, साइन करके देते हैं पेपर्स, वो अमाउंट कहलाया जाता है subscribed capital. It is that portion of issued capital at face value which has been subscribed for or taken by the subscribers. ये issued capital का वो हिस्सा है जो कि लोग वाकई में सब्सक्राइब करते हैं। It is clear that entire issued capital or may or may not be subscribed. जैसे कि मैंने आपको 10 टी शर्ट का एग्जाम्पल दिया कि आप 10 टी शर्ट बेचने जाओगे तो ज़रूरी नहीं है 10 की 10 बिकें। वैसे ही ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आप जितना कैपिटल इश्यू करोगे वो पूरा का पूरा सब्सक्राइब हो जाए, हो सकता है उसमें से एक हिस्सा ही हो पाए। चलिए इसी बात पे आगे बढ़ते हैं और अब हम पढ़ते हैं Called Up Capital के बारे में। 10 लाख रजिस्टर्ड कैपिटल था, 5 लाख आपने इश्यू कर दिया, लेकिन उस 5 लाख से सिर्फ 4 लाख ही लोगों ने सब्सक्राइब किया। चलिए बहुत बढ़िया। अब कंपनी ने सोचा कि यार पूरे कैपिटल की तो अभी हमें रिक्वायरमेंट ही नहीं है, मतलब पूरा 4 लाख तो अभी हमें चाहिए ही नहीं, हमारी रिक्वायरमेंट है सिर्फ 2 लाख रुपए की। तो एक काम करते हैं कि अभी फ़िलहाल के लिए ना हम लोगों से सिर्फ 2 लाख मंगवा लेते हैं, बाकी का 2 लाख रुपए हम तब मंगवाएंगे जब हमें नेक्स्ट ज़रूरत पड़ेगी। तो कंपनी ने क्या किया, जिन लोगों ने कैपिटल सब्सक्राइब किया था 4 लाख रुपए that is, उसका एक हिस्सा that is 2 lakh रुपए लोगों से मंगवा लिए।
Called up करने का मतलब क्या? मतलब मंगवाना। तो Called Up Capital का मतलब होता है कि कंपनी वाकई में अभी at this point of time आपसे कितना पैसा बुलवा रही है, मंगवा रही है। कॉल करके आपको बोल रही है कि इतना पैसा अभी दे दो, बाकी का बाद में दे देना। ऐसा जैसे मान लो आपसे किसी ने टी शर्ट खरीदी, ठीक है, अब वो टी शर्ट थी दो सौ रुपये की, उसने आपको बोला कि एक काम कर यार, अभी ना सौ रुपये दे दे मुझे, बाकी के सौ रुपये मैं तुझसे उस दिन लूंगा जब मुझे नेक्स्ट ज़रूरत पड़ेगी। तो कॉल्ड अप मनी मतलब such part of capital which has been called for payment. ये वाकई में पेमेंट के लिए बुलवाई जाती है कि इतना पैसा आप दे दो। ये वो पोर्शन होता है subscribed capital का which has been called up और demanded on the shares by the company. Subscribe capital का वो हिस्सा जो कंपनी वाकई में अभी फिलहाल आपसे डिमांड कर रही है, ठीक है। चलिए इसी बात पे हम पढ़ते हैं हमारी last share capital type, that is paid up. वापस से टी शर्ट वाला एग्जाम्पल लेते हैं। ऐसे मानो दो सौ की टी शर्ट थी, आपको क्या बोला गया कि अभी सौ रुपये दे दो, बाकी के सौ रुपये बाद में दे देना। आपने बोला ठीक है। आपने अपनी पॉकेट देखी, चेक किया वॉलेट में कितने पैसे हैं, उसमें अस्सी रुपये थे। तो आपने बोला अभी फिलहाल के लिए अस्सी रख लो, बाकी के बाद में दे दूंगा। तो पेड अप Share Capital का मतलब होता है वाकई में लोगों ने कितना कैपिटल एक्चुअली पे किया है, किसको? कंपनी को। तो लोग मतलब शेयर होल्डर वाकई में कितना कैपिटल पे कर रहे हैं तो कंपनी को, वो कहलाया जाता है आपका Paid Up Capital. जैसे कि नाम ही बता रहा है पेड अप मतलब इतना आपने पे किया है। चलिए अब फाइनली वो घड़ी आ गई है जब हम ये सारी टाइप्स ऑफ कैपिटल को एक कंसोलिडेटेड एग्जाम्पल में समझें। हमने रजिस्टर्ड कैपिटल कितना रखा था? दस लाख रुपए। Issued Capital कितना था? पाँच लाख रुपए। Subscribed capital कितना था? चार लाख रुपए। Called Up Capital कितना था? दो लाख रुपए। और Paid Up Capital कितना था? एक लाख। चलिए अब ऐसे मानिए कि एक कंपनी नई नई शुरू हुई है, उसने आरओसी से परमिशन ली है कि हम कितना Share Capital इशू करने वाले हैं, मैक्सिमम मैक्सिमम हम कितना करेंगे अपने लाइफ टाइम में। तो वो परमिशन आरओसी इन्हें देखता है कि हाँ ठीक है, मैं इतना अप्रूव कर रहा हूँ। ये कहलाई जाती है आपकी रजिस्टर्ड कैपिटल। कंपनी कभी भी इसके बियॉन्ड कैपिटल इशू नहीं कर सकता।
एंड ये बात भी ध्यान रखिएगा कि इससे बाद में चेंज कराया जा सकता है, मतलब ऐसा नहीं कि एक बार आपने 10 लाख बोल दिया तो 10 लाख ही चलेगा लाइफ टाइम। आप ऑब्वियसली इसे अमेंड करवा सकते हैं, ऑल्टर करा सकते हैं, थोड़ा सा प्रोसीजर इसका लेंदी होता है, डिफिकल्ट होता है, बट करवाया जा सकता है। आपको इसके लिए अपना MOA, that is memorandum of association, change कराना पड़ता है, ठीक है। बट रजिस्टर्ड कैपिटल बोले तो मैक्सिमम आपको जितने की परमिशन मिली है Share Capital इशू करने की। अब पूरा का पूरा अमाउंट इसका लोग या कंपनी इशू नहीं करती है, लोगों को ऑफर नहीं करती है। तो रजिस्टर्ड कैपिटल का वो हिस्सा जो कि आपने ऑफर किया है लोगों को, वो कहलाया जाता है आपका Issued Capital, ठीक है। तो ये आपने लोगों के सामने ऑफर के रूप में रखा है कि भाई साहब लेना है तो ले लीजिए। देन आता है इस Issued Capital का वो हिस्सा जो कि वाकई लोगों ने एक्सेप्ट किया है कि हम लेंगे, मतलब लोगों ने बोला कि हाँ हम इतना कैपिटल लेंगे आपसे, तो उन्होंने जितना एक्सेप्ट किया है, जितना सब्सक्राइब किया है, वो आपका कहलाया जाता है Subscribed Capital, ठीक है। अब Subscribed Capital में से भी पूरा का पूरा आप एक ही बार में नहीं मंगवाते हैं। आप बोलते हैं कि कंपनी को जितनी जितनी जब जब ज़रूरत होएगी हम उतना उतना लोगों से मंगवाते रहेंगे। तो कंपनी Subscribed Capital का वो हिस्सा जो कि लोगों से बुलवाती है वो कहलाया जाता है Called Up Capital. एंड इस Called Up Capital में से जितना हिस्सा वाकई लोग पे करते हैं वो आपका कहलाया जाता है Paid Up Capital. तो जितना आपको पे हुआ है वो कहलाया जाएगा Paid Up Capital. तो रजिस्टर्ड कैपिटल मतलब टोटल कितना इशू कर सकते हैं, कितना इशू उसमें से कितना ऑफर आपने दिया है लोगों को, वो आपका Issued Capital कहलाया जाता है। लोग उनमें से कितना लेते हैं वो आपका Subscribed Capital है। एंड वो सब्सक्राइब में से आप अभी फ़िलहाल पैसे कितने मंगवा रहे हो वो आपका कॉल्ड अप कहलाया जाता है। और वाकई में कितने पैसे लोग भेजते हैं अपनी तरफ से वो आपका Paid Up Share Capital कहलाया जाता है। तो इस तरह से आपके सारे के सारे Share Capital यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। नाउ आई होप आपको हमेशा के लिए कॉन्सेप्ट याद रहेंगी एंड कोई भी डाउट आगे नहीं जाएगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा एंड चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं जिनको CSEET की पढ़ाई करनी है या फिर ये सारे commerce के वीडियोस उनके लिए इंपॉर्टेंट हैं, उन्हें ये सारे वीडियोस शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video.